नमस्कार मैं शंभू कुमार सी और आप देख रहें निशनल दस्ता का फेस्बूक पेज लाइब आज टीवी देखा आप लोगों कल अख़बार भी देख लिजेगा भारत में से पहले किसी मुखमंत्री का इतना बड़ा ग्रैंड कवरेज नहीं हुआ था सफ़त तो पहले भी होती थी लेकिन स्थ तरह का मीडिया मेडेज्मेंट जो है वो किसी नहीं हुआ था यूस took क्या मतलब है इसके आप कैसे समझते हैं क्या देखते हैं इस पूरे मीडिया म केड को लेकर आपो्या राहे है आप चाहे तो हमें कमेंट भी कर सकते हैं सीधा और क्या मतलब है इसका और सबसे पहली बात क्या आप उमीद कर सकते थे कि कोई और राजीतिक दल केशाफ पशाद मौरिया जो चुनाव हार जाते हैं उनको डिप्टी सीम बनाया जाता है क्योंकि वो बीजेपी ने क्या सबक लिया है उपी चुनाव से और वो क्या 2024 के चुनाव की तैयारी में जूट गई है और यह जो पूरा सपत गरहन समारो हुआ वो उस स्टेडियम में हुआ जहां खिलेश यादम ने बनाया है दो मायवतिजी ने एक्सपेस वेड बनाया फर्मूला वन रेस बनाया इन्वसीटिया भी खोली कंसी राम सात के नाम से स्कूल अस्पताल कोलेज भी बन वा एं अर खिलेश यादर ने वे उस customers को अगे बराया स्टेडियम बनाया मेट्रो बनाया एक्सप्रेस वे बनाया फ अखिलेश का दावाय कि मैंने बनाया लेकिन बीजेपी ने पाँच-पाँच किलो रासन दिये हैं बद्ले में स्कूल कॉलेज में कटोती हो रही है बीजेपी को पता है कि इस बार चुनाओं उसे क्या जहलना परा है कैसे वो चुनाओं जीती है इंट्रेस्पेक्शन कर रही है वो और सोचिए कोई पार्टी जीते हुए किसी नेता को डिप्टी सेम बना रही है जिसका योगी जी से बिल्कुल 36 कहा करा था इतना डिले क्यों हो रहा था सपतगरन समारों में आपको क्या लगता है यहीं बात नहीं बन रही थी लेकिन बीजेपी को पता चल गया है कि कि एसी एस्टी ओबीसी के लोग एक जूट हो रहे हैं माइनौर्टी के लोग एक जूट हो रहे हैं और हर बार उनको कुछ नकुछ लाना परेगा आगे और इसलिए ओबीसी के बड़े चेहरा को मुखमंत्री बनाया गया है मैं फिर कह रहा हूं कि बीजेपी की जो आइड डालो जितने मुखमंत्री बना लो वो इसकूल की लटाइ को आगे नहीं बहा सकते हैं क्योंकि वो उनके डिये ने में नहीं है वो इसकूल कोलेज इन्वरसिटी नहीं खोलेंगे वो सरकारी jurisdictions संथाएं नहीं बनाये उसको बंद करेंगे तोंकि वो सरकारी संस्थाएं जित और लोग अपने अधिकारों के लिए सजग होंगे वह आपको अनाज दे सकते हैं लेकिन गलती कहा हो रही है गलती वहां हो रही है जो कि अधिक और मानोर्टी के नेता हैं वह भी सोशल जस्टिस के अंदोलन को आगे बढ़ाने के लिए तयार नहीं है उनको भी लगता है कि जो बीजेपी गाय गोबल गौवमूत्र और आइडिलोजी की राजिती करती है वह राजिती करके वह भी चुनाव जीत लेंगे ऐसा न इसलिए बोड देता है कि वो मुसल्मानों को टाइट रखे और सबन समाज आरक्षन खत्म हो और एकनोमिक भीकर सेक्षन काम को आरक्षन मिल गया लेकिन हमारी निताहीं नहीं कर सकता अब सुचिए बीजेपी की पॉलिसी कितनी अच्छी है हारे को भी मुखमंत्री डिप् में बहले ब्लसट को आदमी आपका पैर पकरेगा वह गर्दन वी पकरेगा तो सुचिह बिहार में वो मुकेसर een की पाठी करवा लेती हैं वहीं यूपी में वह निसाद समाज निसाद पाठी को अपने पाले में रखती है वो पी राजवर के साथ क्या हूँ आपको पता है तो क्या लगता यह सब समझने की कोशिश की मैं फिर अभी भी कह रहा हूँ कि चाहा वो मायवती जी की पार्टी हो, चाहा अखले स्यादव की पार्टी हो, चाहा आरजेडी हो वो कुछ भी उसमें साड़े के सारे सबन भर जाएंगे उसके बाद भी वो सोसर जस्टीस के खिलाफ कम से कम नहीं जाएगी उसको इंप्लिमेंट न करें अच्छे से स्टागिन की तरह लेकिन वो उसके खिलाफ नहीं जाएगी लेकिन बीजेपी और कॉंग्रेस में चाहिए जितना स्टी ओभी सी के लोग भढ़ जाए उसकी लीडर्शिप जो है वो सवन समाज के हाथ में है तो वो अरक्षन खत्म करेगी वो कॉलेज इनवर्सिटी नहीं बनाएगी वो गाय, गोवर, गौमुत्र और धार्मिक पर्तिकों की राजनीती करेगी लेकिन गलती हाँ यह है जो हमारी दूसरी पीधी के नेता हैं जो सरकों से नहीं आया है जिनोंने अंदोलन नहीं देखा है अच्छी बात है लेकिन कम से कम उन्होंने अगर सोशल जस्टिस देखा है तो मुझे लगता है कि जो मुलायम सिन यादव, लालु यादव, सीभू सोरेन, करुना नहीं दिये, स्टालिन जो लराई लग रहे हैं वो भागिदारी की लराई लग रहे थे, वो सर्वाइवल की लराई लग रह लग रहे हैं कि पांच तस्वीरे देखिए, गटकरी, राजनासिंग, नड़ा, पधानमंत्री मोधी, पधानमंत्री बोधी, राजनासिंग, गटकरी, नड़ा, और एक कोई और, अमिश्या, यह पांच लोग है और यह पांचों की परिवारिक विश्ट भूमी राजनीती नहीं है, मतलब यह पांचों RSS के आइडिलोजी से पक के निकले हैं, क्या आप कल्पना कर सकते हैं कि कहीं गलती नहीं हो रही है, जो हमारी लीडर्शीप है, चाहे वो चिराग पास्वान हो, चाहे वो तेश्वी आदब हो, चाहे अखले से आदब हो, या फिर हमन सोरेन हो इन सब लोग को सरक से राजिती नहीं मिलिया, इनको परिवार से राजिती मिलिया, उसमें कोई अपराद नहीं हैं, लेकिन वो धार जो आप खोज रहे हैं वो धार नहीं मिलेगी, उस धार के लिए तो आपको उपिंदर कुश्वाद, वो नितीजग दी, राम इलास पास् सबसे बड़ी दिक्कत है कि क्या इनके पास कोई है बिहार चुना हो रहा था मुझे बताए गया कि तेजस्वी आदर का कहना है कि हम हर्लाइनर को दूर रखेंगे और उनको उने राजपूत अपना अध्यक्ष बनाया और राजपू़ समाज को जोडनी कोशिश के अनंदानों की पत्नी लफली आनंद को जोडनी की कोशिश की उनके बेटे को टिकर दिया उनको उमीद थी कि कॉंग्रेस को उनने बहुत जाद साथी कर दिया तो उनको उमीद थी कि कॉंग्रेस के बाहने कुछ ब्रहामन और भूम्यार बोट मिल जाएंगे राजपुत उनको बोट कर देंगे ऐसा नहीं हुआ अखले जी ने भी इसी तरह से इस्तीतियां की लेकिन मैं फिर कह रहा हूँ कि इस देश में जो बोटिंग पैटर्न है कोई मुसल्मान जैसे वह वैसी की पार्टी है उसको सिजुलकाश्ट बोट नहीं देती है वो कहती है कि यार ये मुसल्मानों की पार्टी है जब तक गट इस उसी तरह से इस को बोट नहीं करता है जब तक गटवंदन नहीं करता हूँ कि सभी द्लोग को च्छता है तो सब को बोट करते हैं बहुंज़कर जो बहुर्जचिस को समझता है उसी तरह क्या धार इस वोट और बोट करता है ऐसी तरह से सर्वन समाज के लोग हैं वो और सिर्फ धार्मिक मजहों से ओर आरक्षन खत्म करने के नाम पर के बूँट करता है कि आख कर अधो यह एक बॉइंठ्य जो वहोजन नेताओं को समझना पड़ेगा बीजेपी समझ चुकी है बीजेपी को पता है कि वो कुछ भी कर लेगी धर्म की राजीती में मुसल्मान उसे बोप नहीं करेगा तो वो मुसल्मान को ठीकट नहीं देते हैं और वो उस ठीकट को खपाते हैं अती पिछों में वही राजनिती के जंड़ा एपीजेपी को तो उनको हराने के लिए आपको social justice की बात आपको कहना परेगा social justice की लगाई आपको लगनी परेगी social justice की बात करनी परेगी musulman भी 90% OBC category में उनको भी आपको कहना परेगा कि social justice मतलब उसमें आप भी है तो EBM तो है ही वो हम सब जानते हैं लेकिन मैं एक सोचल कंट्विश्रमाजिक समय दूसरी बड़ी बात है कि आपको बात करनी पड़ेगी आपके पास TV चैनल्स नहीं है सोचल मीडिया पर पत्रकार नहीं है संसाधन नहीं है यह भी बड़ी समस्या है तो संसाधन पर भी बात करनी पड़ेगी और सत्ता अगर आपको मिल जाता है तो आप इडिलोजिकली काम नहीं करेंगे तो सत्ता को बनाए नहीं रख सकते हैं तो बीजेपी ने केसा प्रसंद मौया को इसलिए दिया है क्योंकि उनको 2024 का भी चुनाव लरना है और वहां इस बार बहुत बड़े पैमाने पर OBC के जो समाजिक जागता आई है सुचिए मैं तो कभी कलपना नहीं कर सकता था मैंने जितना काम अब तक किया है उसके से डर निकालके तो और ज्यादा लोग बदलेंगे गाउं गाउं तक बदल रहे हैं गाउं समाज बदलने लगवग बहुत ज्यादा बदलाव आया है यह बात पुलिटकल लीडर्शीप को समझनी परेगी उनको उनके जो लोग हैं उनको बताना परेगा और जो एस्ट्यो को भी सी मानोटिक लीडर्शीप को मुझ खलना परेगा बात करनी परेगी नहीं तो मैं एकीन के साथ कह रहा हूं कि जो हमारी सेकेंड जेनेर्शन लीडर्शीप है वो सत्ता में तो नहीं आ सकते हैं वो सुरक्षित रहेंगे उनका उनके उनकी लिए जन्दी बच्ची रह नहीं वारो कि आएढ्याब खूल multiplier रहें तो यह तमाम चीजें यह आपको समझ भी दोगों को इसे बात करना पर एगा भी मिलना परेगा आना परेगा 247 काम परेगा लेकिन सबसे ज्यादा जो मुश्कील है वो स्योछी मानोटी और लोगों की है भरने बर रही है जो मि कि बात कर रहे हैं उनके लिए मुश्किल उनको लगता है कैसा नहीं है हमें कुछ भी मुफ्त में नहीं मिला है इसकी हमारे बाप दादाओं ने कुरवानी दी है रही बात सेकेंड जेनरेशन लीडर्शिप की तो उनसे अभी भी उमीद है साथ वो दूसरे की बात को समझे द दिल दिखाना पड़ेगा अपने लोगों से मिलना पड़ेगा सुची आप यूपी में जिसरे से खिलेश यादव ने मेल सी का टिकट बाटा है अगर उसमें स्टी ओभी सी मानौठी का एलाइंस होता तो ज्यादा बहतर होता पता नहीं कौन लोग हैं जो इनको एड़्व लिए उसके लिए उनको दिलीप मंडल जैसे असोगदा जैसे सुमीच चोहान जैसे तमाम जो सोचल एक्टिविस्ट हैं प्रोफेसर विबेख हैं नित्रिमेस्ट्राम हैं मिना कोटबाल है निधी रतन है इसे तमाम स्टी ओभी सी मानौठी के लोगों को अपने साथ जोड होने पड़ेंगे यह न समझें उनको कि उनको जो भी मिला है वो आज जनता उनको अखलेश यादव हो तेजस्वी यादव हो या हमन सोरेन हो या फिर तमाम भगजनिदर्सिप हो जो जो सेकेंड जिनेसर उनको इसलिए प्यार करती है क्योंकि उनके परिवार ने बड़ी क प्यार करती है लेकि उनकी जिम्मेदारी बड़ी है उनको समझना परेगा कि जिस समाज से वो आते हैं वो खत्रे में हैं डिमक्रेसी खत्रे में हैं लोग बहुत ड़रे सहमें हैं और हमें बहुजन समाज के लोगों से मैं बुजारिस कर रहा हूं कि आपको सरक के नेता को गले लगाना परेगा अगर आप सरक के नेता को गले नहीं लगाएंगे तो यकीन मानिए लडाई बहुत कमजोर पर जाएगी मैं यह नहीं किराओं मैं किसी खिलाफ नहीं बोल रहा हूँ जो जिनको परिवारिक बजों से राजिती में आए हैं उनका भी सम्मान है लेकिन ने लोगों को आपको मौका देना परेगा और जो एक बहुजन समाझ में जो एक इंसेक्योरटी है जो नेताओं की वो दूर होनी चाहिए आप भले मुखमंत्री बनिये, मुखमंत्री का पद आपने रिजर्व रखा है, मुखमंत्री बनिये, राष्ट्री अध्यक्ष का पद रिजर्व है, वो भी बनिये, लेकिन कम से कम नए लोगों को जो जेल जा रहे हैं, जो तमाम तरह की तकलीफे उठा रहे हैं, जो तो आपको भी मौका देना चाहिए जो तमाम आपके ही पार्टी में बहुत सारे ऐसे सोशल अस्तर पर काम करने वाले यूबा है पिसली बार अच्छा टिकट भी दिया था अखलेज जी ने इस बार कुछ लोगो टिकट दिया था इस तरह के लोगो तो उनको आगे आने का आपको मौका देना परेगा और दूसरी बात कि आपको हर समाज से एक लीडर्शिप देनी परेगी समझना परेगा मुझे लगता है कि इसके लिए बहुजन समाज को अपने अस्तर से भी काम करना परेगा और जो जागरुकता मैं फिर कह रहा हूँ मैं सिड्यूल कास्ट का बहुत अहसान मन्द हूँ जो लोग सबसे ज़ादा प्रेग्ट्री सोसाइटी करते हैं सबसे ज़ादा बहुजन अंदुलन को चला रहे हैं पिर्यार अंदेटकर और सलिधान को बचाने की लडाई लग रहे हैं बिना किसी संसाधन खे उनके युवां बहुत संख्या में जेल जा रहे हैं OVC के जो लोग हैं उनको समझना पड़ेगा आरक्षन की लडाई जब तक नियता इस पर बात नहीं करेंगे टेलिवियन अख़वार है नहीं आपके पास सोसल मीडिया पर आप बात कर सकते हैं रोज रिजर्वेशन के साथ खिलबार होता है उस पर मैं देखता हूँ कि ये CSTOBC मैनोटिक लिडर्शिप में बिलकुल वो संबेदना है नहीं है वो बात नहीं करते हैं एक बिलीप मंडल पूरे लगभग 10 करोर से ज्यादा भीवर्शिप को मोबलाइज करते हैं और उनको रोज बताते हैं कि कहां रक्षन खत्म हो रहा है कहां जाती बात बहर रहा है कहां सारी समस्याइए बीजेपी की तरफ बड़ा दिल दिखाना परेगा आपको बीजेपी से आप और कॉंग्रेस से आप सोसल जस्टिस की उमीद नहीं कर सकते हैं उनका इडिलोजी ही नहीं है लक्षवनियादर में ठीक ही कहा है कि सोसल जस्टिस और पाखंड एक साथ नहीं चल सकता है धर्मिक राजनिती और सोसल जस्टिस एक साथ नहीं चल सकता है यह तमाम ची की पार्टी है वो मुखमंतरी के कैंडिडेट हैं राष्टी अध्यक्ष हैं लाखों करोरों लोग उनको सुनते हैं फॉलो करते हैं तो वो सब डिमोक्रेसी की देन है और उनके जो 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 उनके जो पैरेंस से उन्होंने समाज के लिए बहुत संगर्स किया है तभी आपको ब बनाया रखने के लिए एक बार लगता है कि आपको फिर से सब को बराना पड़ेगा और आपने लोग के साथ ख़रा होना पड़ेगा मैं अभी भी कह रहा हूं बहुत देर नहीं हुई है आज भी अगर ते यश्वी आदर अखलेश यादर मायावती जी नितीश कुमारू पिंदर कुश्वाहा चिराग पासबान तमाम ऐसे लोग जो सोशल एक्टिविस्ट हैं उनके साथ ख़रे हों एक दूसरे से बात करें मिलें अब तो आसान है आप ट्वीटर के जड़े बात कर सकते हैं मिलने का मतब तरी घर जाके मिलें ये तमाम चीज़े हैं जो और जो को और पहरे कि 5 किलो और अनाच पर बोड़ दिया उनको समझना चाहिए जब हागे के लिए 5 किलो बहुत होता है भाई साथ अखलेश यादव को भी काम करना चाही था उस समय लेकिन मैं फिर कह रहा हूं मैं 5 किलो से सज़ादा स्कूल कॉलिज इंवर्शिटी का परसदर हो लेकिन भूख की एक अलग समस्या है भूख की एक अलग जाती है खैर क्या लगते आप लोग को स्टालीन लगातार कोशिश कर रहे हैं हिंदी पट्टी में आने का और एडियम तेज मुद्धा ही लेकिन मैं एक पर फिर कह रहा हूं जो मैंने सुसाइटी को देखा है पिज़ लगातार डिम्क्रेटिक तरीके से संघर सरत रहेंगे एक पत्रकार होने के नाते मेरी पहली रिस्पोंसिलिटी इस देश के संभिधान के साथ है जस्टिस के साथ है और विक्टिम के साथ है आप लोग इतनी संख्या में जूरें आप सब का बहुत शुक्रिया निसनल दस् लिखियन रिजी में उसका रेड कलर में सब्सक्राइब आएगा उसको दवा सकते हैं बाल आइकन दवा सकते हैं हमारी कोशिश होगी कि वो तमाम बाते आपसे हो वो तमाम ख़बरे जो आपके लिए ज़रूरी है वो हम आपके लिए लेकर आए शुक्रिया निसनल दस्तक क आपसे गुजारिस है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो निसनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेट कलर के सब्सक्राइब बटन को दवाएं फिर बेल आइकन की घंटी दवाएं निसनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर ख़बर को शेर करे लाइक करे कमेंट जरूर करे